नमस्ते साथियों, मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. पिछले वीडियो में हमने चार पद्धतियाँ देखी थी जो कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन परंपरा में अपनाई गई थी और हिंदी साहित्य इतिहास लेखन का जो सूत्रपात करने वाले थे गार्सा द तासी, उनका एक ग्रंथ भी हमने देखा। और अब उसके बाद हम आगे बढ़ते हुए आगे के ग्रंथों पर विचार करेंगे। उसमें दूसरा आता है शिव सिंह सरोज। शिव सिंह सरोज की रचना करी थी शिव सिंह सेंगर ने, प्रकाशन वर्ष अठारह पद्धति इन्होंने भी वही अपनाई जो गार्सा द तासी ने अपनाई थी, वर्णानुक्रम या आकाराधिक्रम। और भाषा इस ग्रंथ की रही हिंदी। कवियों का परिचय हिंदी वर्णमाला के वर्ण क्रमानुसार इन्होंने दिया। पहला कवि इन्होंने अंगद को माना और अंतिम कवि इन्होंने हेमंत को माना। शिव सिंह सरोज में शिव सिंह सेंगर ने जितने कवियों का संकलन किया उसकी रचना थी लगभग एक हज़ार। काल विभाजन और नामकरण का प्रयास इन्होंने नहीं किया। तो काल विभाजन नामकरण का प्रयास गार्सा द तासी ने भी नहीं किया था, शिव सिंह सरोज ने भी नहीं किया। हिंदी भाषा में लिखित हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास ग्रंथ, वेरी इंपॉर्टेंट कि शिव सिंह सरोज हिंदी भाषा में लिखा गया हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ है। यानी हिंदी साहित्य का पहला इतिहास ग्रंथ तो है, लेकिन अगर ये पूछा जाए कि हिंदी भाषा में लिखा हिंदी साहित्य का पहला इतिहास तो होगा शिव सिंह सरोज। किसी भारतीय विद्वान द्वारा रचित हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास ग्रंथ, ये भी कहा जा सकता है। और हिंदी के साथ साथ अपभ्रंश कवियों को भी स्थान इन्होंने दिया। अगला आता है the modern vernacular literature of northern Hindustan. इसके लेखक है जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। पूरा नाम आता है सर जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, प्रकाशन वर्ष अठारह सौ अट्ठासी। सबसे पहले ये जो ग्रंथ है ये royal Asiatic royal Asiatic society of Bengal की पत्रिका के वार्षिकांक के रूप में ये प्रकाशित हुआ था और अठारह सौ नवासी में ये पुस्तककार के रूप में प्रकाशित हुआ। यानी पहले जब ये प्रकाशित हुआ तो ये royal Asiatic society of Bengal की पत्रिका के वार्षिकांक के रूप में प्रकाशित हुआ था सबसे पहले। अब अब्राहम ग्रियर्सन जो थे वो कहाँ के थे? आयरलैंड के निवासी। और ये ग्रंथ किस भाषा में है तो अंग्रेजी भाषा में। और पद्धति इसमें जो अपनाई गई वो थी कालानुक्रम। <clears throat> देखिए, गारसा तासी और शिव सिंह सरोज, इसमें वर्णानुक्रम पद्धति थी और यहाँ पर ग्रियर्सन ने कौन सी पद्धति अपनाई? कालानुक्रम। काल विभाजन और नामकरण का सबसे पहला प्रयास किया गया तो वो किया गया सर जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन के द्वारा। यानी कि अगर हमारा प्रश्न आता है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में सबसे पहले काल विभाजन और नामकरण का प्रयास किसके द्वारा किया गया तो वो है सर जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन के द्वारा। अगला है, संपूर्ण हिंदी साहित्य इतिहास को इन्होंने बारह अध्यायों में बांटा है। देखिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान में ग्यारह लिखा है और यहाँ पर ये बारह लिखा हुआ है। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जहाँ पर इस तरह का कोई विवाद होता है, ऐसे प्रश्न आरपीएससी कभी नहीं पूछती है जो पहले से विवादों में हो, क्योंकि आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि बिना विवाद के ही भर्तियाँ कोर्ट में जाती रहती है। तो विवादित कोई प्रश्न वो डाले, ऐसे बहुत कम चांस होते हैं। अगर डल जाते हैं तो फिर या तो बोनस दिया जाता है या प्रश्न को ही डिलीट किया जाता है। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में ये ग्यारह है, लेकिन बारह खंड, कुछ जो इतिहासकार है वो बारह मानते हैं। अगला है, प्रत्येक अध्याय एक कालखंड का सूचक है। प्रत्येक काल के गौण कवियों का उल्लेख उस अध्याय के अंत में किया। गौण का मतलब होता है प्रमुख, सॉरी कम महत्वपूर्ण। यानी ये पूरा जो मैंने आपको बताया ये अब्राहम ग्रियर्सन का जो modern vernacular literature of Hindustan है, इसके बारे में पूरी जानकारी है। अब जो अप्लाइड बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ना, वो इस तरीके से हो सकते हैं। जैसे आपको प्रश्न दे दिया कि the modern vernacular literature of northern Hindustan जो कि अब्राहम ग्रियर्सन के द्वारा लिखी गई, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कालानुक्रम पद्धति पर आधारित है, सत्य है। कालक्रम व नामकरण का पहला प्रयास जॉर्ज ग्रियर्सन द्वारा किया गया, सही है। संपूर्ण हिंदी साहित्य को बारह अध्यायों में बांटा गया, और ये नहीं पूछा जाए विवादित है तो फिर ये पूछ ले कि प्रत्येक अध्याय कालखंड का सही है। प्रत्येक काल के प्रमुख कवियों का उल्लेख उस अध्याय के अंत में किया गया। अब अगर अच्छे से आपको ये पूरा याद है एक एक लाइन, तो आपको पता चल जाएगा कि ये गलत है, क्योंकि यहाँ प्रमुख नहीं होगा, गौण होगा। तो इस तरीके से प्रश्न आपको मिलेंगे वहाँ देखने को। <clears throat> आदिकाल को सबसे पहले चारण काल की संज्ञा किसने दी? तो वो देने वाले थे अब्राहम जॉर्ज ग्रियर्सन, जिन्होंने आदिकाल को चारण काल कहा। अगली लाइन है, भक्ति युग को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा इन्होंने, ग्रियर्सन ने। यानी चारण काल किसको कहा? आदिकाल को। और स्वर्ण युग किसको कहा? भक्ति काल को। तो ये दोनों जो संज्ञाएं दी है वो जॉर्ज ग्रियर्सन ने दी है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी भाषा का क्षेत्र निर्धारित करते हुए केवल हिंदी के कवियों को साहित्य इतिहास में स्थान दिया। यानी ये हिंदी भाषा प्रेमी थे, इन्होंने हिंदी भाषा का एक क्षेत्र निर्धारित किया और केवल हिंदी के कवियों को इसमें स्थान दिया। ग्रियर्सन ने अपने साहित्य इतिहास में ना ही तो अपभ्रंश के कवियों को स्थान दिया और ना ही उर्दू के। और ग्रियर्सन क्या कहते हैं? ग्रियर्सन कहते हैं, मैं आधुनिक भाषा साहित्य का ही विवरण प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, अतः मैं संस्कृत में ग्रंथ रचना करने वाले लेखकों का विवरण नहीं दे रहा हूँ। ये कहने वाले कौन थे? ग्रियर्सन थे। अगला आता है, ग्रियर्सन ने अपने साहित्यिक संदर्भों में कुल सत्रह रचनाओं का उल्लेख किया और ये जो सत्रह रचनाओं का उल्लेख इन्होंने अपने साहित्यिक संदर्भ में किया, इनको बाद के किसी भी साहित्यकार ने नहीं अपनाया। ग्रियर्सन के ग्रंथ का हिंदी अनुवाद जो है वो किशोरी लाल गुप्त ने किया, किस नाम से? हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास के नाम से। अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताएंगे कि हम पहले ऊपर पढ़ चुके हैं इस्तवार दला लिटरेचर एंदु हिंदुस्तानी, जो कि गारसा तासी द्वारा लिखा गया, उस ग्रंथ का हिंदी अनुवाद किसने किया, किस नाम से किया, यह आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो यहाँ पर हमने देखा कि किशोरी लाल <coughs> किशोरी लाल गुप्त ने हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास के नाम से इसका हिंदी अनुवाद किया। सर जॉर्ज ग्रियर्सन ऐसे पहले विदेशी विद्वान हैं जिन्होंने भारतीय भाषाओं का सर्वेक्षण किया। कैसे? तो भाषा संबंधी इनकी एक पुस्तक आती है जिसका नाम है लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया। क्या नाम है उसका? Linguistic survey of India. ये एक भाषा संबंधी जॉर्ज ग्रियर्सन की एक बुक है। बाद में इसका भी हिंदी अनुवाद हुआ और हिंदी अनुवाद में उस बुक का नाम रखा गया भाषा सर्वेक्षक। इस साहित्य इतिहास ग्रंथ में एक हज़ार कवियों का जीवन वृत्त है, यानी लगभग एक हज़ार माना है, ये नौ सौ बावन है और अगर लगभग पूछा जाए तो एक हज़ार है। अगला है मिश्र बंधु विनोद। मिश्र बंधु विनोद मिश्र बंधुओं ने लिखा 1913 में। तीन भाई थे, श्याम बिहारी, गणेश बिहारी, सुखदेव बिहारी।
एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इन तीनों के नाम याद रखने अक्सर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि श्याम, गणेश, सुखदेव ये तीनों ही थे। अगर कृष्ण बिहारी नाम आता है तो ये मिश्र बंधुओं के भाइयों में सम्मिलित नहीं था। और मिश्र बंधु जो थे जो थे ये नागरी प्रचारणी सभा के खोज कार्य में इनके साथ जुड़े हुए थे। नागरी प्रचारणी सभा ने सरकार की आर्थिक व्यवस्था से 1900 से लेकर 1911 तक अज्ञात और ज्ञात कवियों और पुस्तकों की रचनाओं का पता लगाया था। यानी 1900 से लेकर 1911 तक इन्होंने क्या किया था? सैकड़ों अज्ञात और ज्ञात कवियों और उनकी पुस्तकों का पता लगाया था। यह खोज और रिपोर्ट कितने खंडों में प्रकाशित हुई? आठ खंडों में। और इन्हीं आठ, इन्हीं जो आठ कालखंड थे, इनकी सहायता लेकर मिश्र बंधुओं ने कौन सा ग्रंथ रचा? मिश्र बंधु विनोद रचा। और आगे चलकर ये जो मिश्र बंधु विनोद है, चार भागों में प्रकाशित हुआ। पहले तीन भाग तो जैसा कि हम यहाँ देख चुके हैं 1913 में, और इसका चौथा भाग हुआ 1934 में। यानी प्रथम तीन भाग 1913 में प्रकाशित हुए थे, जो हमने यहाँ देखा प्रकाशन वर्ष, और अंतिम चौथा भाग 1934 में। और ये ये ग्रंथ चार भागों में प्रकाशित हुआ, भाग चार है, लेकिन अगर हम इसके कालखंडों की बात करें तो मिश्र बंधुओं ने पूरे इतिहास को इनको पांच कालखंडों में बांटा है। आगे आता है आदि काल को आरंभिक काल, रीति काल को अलंकृत और आधुनिक काल को वर्तमान काल। देखिए हर जगह आपको अलग-अलग राइटर जो है वो हर काल को अलग-अलग नाम देंगे, ऐसी बहुत सारी जगह आपको देखने को मिलेगा। आपको इनको याद करना होगा किसी भी तरीके से, चाहे आप लिख के करें, आप बोल के करें, लेकिन करना होगा। Because practice makes a man perfect. जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप अच्छा इसमें कर पाएंगे। <clears throat> तो आदि काल को आरंभिक काल, रीति काल को अलंकृत काल और आधुनिक काल को वर्तमान काल, ये मिश्र बंधुओं ने कहा था। आगे आता है कवियों का सापेक्षिक महत्व निर्धारित करने के लिए इन्होंने इनकी श्रेणियां बनाई थी और लगभग पाँच हजार कवियों का जीवन परिचय मिश्र बंधुओं ने प्रस्तुत किया। तो लगभग जो अराउंड की बात करें तो पाँच हजार आते हैं, बाकी फैक्ट में चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे आते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मिश्र बंधु विनोद को बड़ा भारी कविवृत्त संग्रह कहा है और मिश्र बंधुओं को परिश्रमी संकलनकर्ता कहा है। मैंने पिछले वीडियो में आपको पढ़ाया भी था कि बड़ा कवि वृत्त संग्रह ये नाम आया है, अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा है यहाँ पर नाम आया है बड़ा भारी कविवृत्त संग्रह, ठीक है। और पिछले वीडियो में हमारे आया था बड़ा कविवृत्त संग्रह। तो आप सभी को मुझे इसका कमेंट सेक्शन में जवाब देना है कि बड़ा कविवृत्त संग्रह किसे कहा गया और उसके लेखक कौन है। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि शुक्ल ने मिश्र बंधु विनोद के, सॉरी, शुक्ल ने जो मिश्र बंधुओं के द्वारा जो ये रचा गया मिश्र बंधु विनोद, इसे बड़ा भारी कविवृत्त संग्रह कहा और मिश्र बंधुओं को क्या कहा? परिश्रम संकलन करता कहा। अगला आता है मिश्र बंधु विनोद का महत्व स्पष्ट करते हुए आचार्य शुक्ल लिखते हैं। क्या लिखते हैं? मिश्र बंधु विनोद के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन लिखी है, वो है कि कवियों के परिचयात्मक विवरण मैंने प्राय मिश्र बंधु विनोद से लिए हैं। ये बात रामचंद्र शुक्ल खुद स्वीकार करते हैं। किसमें? ये बात ये खुद रीति काल के अंदर कहते हैं इसी ग्रंथ में, ठीक है। और मिश्र बंधुओं ने मिश्र बंधु विनोद की रचना तो की, साथ ही एक अन्य ग्रंथ और रचा जिसका नाम है हिंदी नवरत्न। इसे आप याद कर लीजिएगा। एक नोट आता है, नागरी प्रचारणी सभा काशी की स्थापना कब हुई? अठारह सौ तिरानवे में। किसने करी? श्याम राम शिव। ये जब मैं पढ़ती थी तो, या फिर मैं आज भी पढ़ती हूँ तो मैं शॉर्ट ट्रिक्स बना लिया करती हूँ, और यही शॉर्ट ट्रिक्स जो छोटी-छोटी बातें हैं ये हमें एग्ज़ाम में सफलता दिलाती है। तो यहाँ मैंने लिखा है राम, सॉरी श्याम राम शिव। श्याम से होगा बाबू श्याम सुंदर दास, राम का मतलब होगा राम नारायण मिश्र, और शिव का मतलब है ठाकुर शिव कुमार सिंह। तो आपको समझ में आ गया होगा। ये एक ट्रिक बनाई गई थी इसे याद रखने की। अक्सर हम नाम में कंफ्यूज हो जाते हैं, घर से याद करके ले जाते हैं, पर एग्ज़ाम हॉल में कंफ्यूजन पैदा हो ही जाता है। तो नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ तिरानवे में। किसने करी थी? श्याम राम शिव ने की थी। दो चार बार आप बोलेंगे श्याम राम शिव, श्याम राम शिव, श्याम राम शिव, तो ये आपको याद हो जाएगा। श्याम से श्याम सुंदर दास, राम से पंडित रामनारायण मिश्र और शिव से ठाकुर शिव कुमार सिंह। ये तो कौन थे? संस्थापक थे। अब बात आती है कि इस सभा की, सभा का जो पहला सभापति रहा है वो कौन रहा है? राधा कृष्ण दास। और इस सभा का अगर हम पहला सचिव देखें तो ये वही होगा हमारे बाबू श्याम सुंदर दास।
ये देखिए, ये कुछ पढ़ते पढ़ते कहीं से कोई नई चीज़ मुझे मिलती थी या दिखती थी तो मैं इस तरीके से ऊपर नीचे जहाँ भी कॉपी में मुझे जगह दिखती थी नोट कर लिया करती थी। तो यहाँ है नवनीतकम, ये धन्वंतरी ने लिखा है, जो कि चंद्रगुप्त का दरबारी कवि था। आगे पढ़ते हैं हिंदी साहित्य का इतिहास, लेखक है रामचंद्र शुक्ल और प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनतीस। सर्वप्रथम जनवरी उन्नीस सौ उनतीस में नागरिक प्रचारिणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का विकास शीर्षक से प्रकाशित हुआ। देखिए, इस ग्रंथ का नाम तो हम यहाँ पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य का इतिहास, लेकिन इस लाइन में लिखा है हिंदी साहित्य का विकास। तो जो जब जनवरी उन्नीस सौ उनतीस में सबसे पहले प्रथम यानी पहली बार ये ग्रंथ जब प्रकाशित हुआ तो इसका नाम ये नहीं था, इसका नाम था हिंदी साहित्य का विकास। क्या नाम था इसका? हिंदी साहित्य का विकास। और उस वक्त ये नागरी प्रचारिणी सभा काशी के द्वारा हिंदी शब्द सागर की एक भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का विकास शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। बाद में जो ये चीज़ है ना, ये वाली हिंदी साहित्य का इतिहास, ये 1940 में संशोधित व परिवर्धित करके एक स्वतंत्र पुस्तक के रूप में सामने आई। अब आता है ये जो हमने पढ़ा हिंदी शब्द सागर, तो हिंदी शब्द सागर एक शब्दकोश है। हिंदी शब्द सागर क्या है? शब्दकोश है। इसका संपादन किसने किया? तो मैंने इसकी भी ट्रिक बनाई कि राम बाबू और बालकृष्ण भट्ट बर्मा गए। क्या ट्रिक है? राम बाबू और बालकृष्ण भट्ट कहाँ गए? बर्मा गए। राम बाबू बालकृष्ण भट्ट बर्मा गए। राम बाबू बालकृष्ण भट्ट बर्मा गए। आप अगर तीन से चार बार बोलेंगे याद हो जाएगा। आगे देखिए, तो हिंदी शब्द सागर एक शब्दकोश था, इसका संपादन किया था राम से रामचंद्र शुक्ल, बाबू से बाबू श्याम सुंदर दास, बालकृष्ण भट्ट से बालकृष्ण भट्ट और बर्मा काम बना देंगे रामचंद्र वर्मा। बर्मा से क्या बना देंगे? रामचंद्र वर्मा। क्लियर? अब शुक्ल जी ने इतिहास लेखन के लिए विधेयवादी पद्धति को आधार बनाकर युग विशेष की साहित्यिक प्रवृत्ति को काल विभाजन और नामकरण का क्या बनाया? आधार बनाया। तो शुक्ल जी ने इतिहास लेखन के लिए विधेयवादी पद्धति को आधार बनाकर युग विशेष की साहित्यिक प्रवृत्ति को काल विभाजन व नामकरण का आधार बनाया। हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा में आचार्य शुक्ल का स्थान सर्वोच्च माना जाता है। शुक्लोत्तर साहित्य इतिहासकारों ने शुक्ल जी के अभिमतों का खंडन मंडन ही अधिक किया है। यानी इनके बाद के जो इतिहासकार आए, इन्होंने क्या किया, इनके मतों का खंडन मंडन अधिक किया, यानी खंडन मंडन करना शुरू हो गया था इनके बाद। अगली लाइन है, आज भी काल विभाजन और नामकरण का स्थूल ढांचा वही है जो कि रामचंद्र शुक्ल ने बताया था। यानी आज भी काल विभाजन और नामकरण का जो स्थूल ढांचा है वो वही है जो कि रामचंद्र शुक्ल ने बताया। अब देखिए, काल विभाजन और नामकरण का सबसे पहला प्रयास अगर हम देखें किसी ने किया तो वो करने वाले कौन थे? प्रथम प्रयास जॉर्ज ग्रियर्सन थे। यहाँ पर बात की गई है कि काल विभाजन और नामकरण का स्थूल ढांचा वही है जो कि किसने बताया? रामचंद्र शुक्ल ने बताया। यानी आज भी उसी को माना जाता है क्योंकि प्रामाणिक वही है। आचार्य शुक्ल ने आदि काल को वीरगाथा काल, पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल, उत्तर मध्यकाल को रीति काल, आधुनिक काल को गद्य काल कहा है। यानी आचार्य शुक्ल ने आदि काल को क्या कहा? वीरगाथा। मध्यकाल को क्या कहा? भक्ति। उत्तर मध्य को रीति और आधुनिक काल को गद्य काल। यानी मैंने आपसे शुरू में ही कहा था कि अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग नाम दिए हैं इनके। अगली लाइन आती है, शुक्ल जी ने, नेक्स्ट लाइन है, शुक्ल जी ने भक्ति काल के साहित्य को दो मुख्य काव्य धाराओं निर्गुण और सगुण में विभाजित किया। देखो इसको ध्यान से समझना, ये ध्यान से समझिएगा कि रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति काल के साहित्य को दो मुख्य काव्य धाराओं, एक तो थी निर्गुण और एक थी सगुण। पहले तो इन्होंने क्या किया, भक्ति काल को दो खंडों में बांटा, एक बांटा निर्गुण में, एक बांटा सगुण में। अब फिर इन्होंने क्या किया, वापस से निर्गुण और सगुण को दो दो काव्य धाराओं में बांट दिया। फिर से कैसे, निर्गुण को इन्होंने बांट दिया ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी, दो हो गई, एक तो निर्गुण ज्ञान मार्ग, दूसरा निर्गुण प्रेम मार्ग। सगुण भक्ति को दो में बांटा कैसे, पहला राम भक्ति, दूसरा कृष्ण भक्ति। समझ आया आपको? अब आगे देखिए, आचार्य शुक्ल ने हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा को वैज्ञानिक दृष्टिकोण प्रदान किया। इसी वजह से हम इनके इतिहास को हिंदी साहित्य का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास कहते हैं। शुक्ल जी ने अपने पूर्ववर्ती साहित्य इतिहास ग्रंथों को इतिहास न कर कर न कहकर क्या माना? कवि वृत्त संग्रह। अब थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कुछ प्रश्न पूछा था, उसका जवाब आपको यही मिलेगा कि गारसा तासी की रचना को रामचंद्र शुक्ल ने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन शिव सिंह सरोज को कहा कवि वृत्त संग्रह, the modern vernacular literature of Hindustan को कहा बड़ा कवि वृत्त संग्रह और मिश्र बंधु विनोद को कहा बड़ा भारी कवि वृत्त संग्रह या फिर प्रकांड कवि वृत्त संग्रह। ये वही चीज़ है जो मैं अभी आपसे पूछ रही थी कि तासी की रचना को कुछ नहीं कहा, शिव सिंह सरोज को कहा कवि वृत्त संग्रह, modern vernacular literature of Hindustan को बड़ा कवि वृत्त और मिश्र बंधु विनोद को जैसा हमने ऊपर पढ़ा बड़ा भारी कवि वृत्त या फिर प्रकांड कवि वृत्त। नेक्स्ट है, आचार्य शुक्ल ने अपने आधारों को स्पष्ट करते हुए मिश्र बंधुओं को धन्यवाद दिया। क्या मतलब है इसका? कि उन्होंने अपना जो ग्रंथ लिखा हिंदी साहित्य का इतिहास, इस ग्रंथ को लिखते समय या लिखने में कहाँ कहाँ से उन्होंने आधार लिए, कहाँ कहाँ से उन्होंने बिंदुओं को उठाया, तो उसके लिए इन्होंने किस किस को धन्यवाद दिया। तो पहला धन्यवाद तो देते हैं मिश्र बंधुओं को, फिर देते हैं ये हिंदी कोविद रत्नमाला के लेखक बाबू श्याम सुंदर दास को, कविता कौमुदी के लेखक पंडित राम नरेश त्रिपाठी को, ब्रज माधुरी सार के लेखक वियोगी हरि को, क्योंकि इन्होंने यहाँ यहाँ से कुछ बिंदु लिए थे अपने साहित्य इतिहास लेखन में, यहाँ से हेल्प ली थी। और आधुनिक काल से संबंधित सामग्री के लिए इन्होंने किसे धन्यवाद दिया? पंडित केदारनाथ पाठक को। कालांतर में शुक्ल जी द्वारा प्रतिपादित कई मान्यताओं का खंडन है, लेकिन आज भी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा में जो आचार्य शुक्ल का स्थान है वो सबसे पहला है, अग्रगण्य है वो। शुक्ल जी के इतिहास ग्रंथ की महत्ता को प्रकट करते हुए नगेंद्र कहते हैं, अब नगेंद्र ने इनके लिए एक बहुत ही शानदार बात कही है। क्या कहते हैं? इतिहास लेखन की परंपरा में आचार्य शुक्ल का महत्व सदा अक्षुण्ण रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। यानी इतिहास लेखन की परंपरा में आचार्य शुक्ल का महत्व सदा अक्षुण्ण रहेगा, इसमें कोई संदेह नहीं, ये कहने वाले थे नगेंद्र। और स्वयं आचार्य रामचंद्र शुक्ल साहित्य के इतिहास का अर्थ स्पष्ट करते हुए आगे कहते हैं, ये खुद ही कहते हैं रामचंद्र शुक्ल कि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। तब यह निश्चित है कि जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ इनका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। यानी ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये स्वयं किसने कही थी? रामचंद्र शुक्ल ने। <clears throat> नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य के 900 वर्षों के इतिहास में सुस्पष्ट और सुसंगत आधारों पर चार कालों में बांटकर इन्होंने प्रस्तुत किया। किसने? रामचंद्र शुक्ल ने। कितने वर्षों के इतिहास को? 900 वर्षों के इतिहास को। कितने कालों में बांटा? चार कालों में। सबसे पहले अगर हम देखें कि दोहरा नामकरण की प्रवृत्ति, तो उसका प्रयोग करने वाले भी कौन थे? रामचंद्र शुक्ल थे। यानी दोहरे नामकरण की प्रवृत्ति का सर्वप्रथम प्रयोग किया रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य शुक्ल के पूर्व प्रकाशित किसी भी साहित्य इतिहास ग्रंथ के शीर्षक में इतिहास शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। मतलब क्या है इसका? ये वर्ड जो आपको दिख रहा है इतिहास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल से पहले इस शब्द का प्रयोग किसी भी लेखक ने नहीं किया था। सबसे पहले इतिहास शब्द का प्रयोग करने वाले थे रामचंद्र शुक्ल। अब ये जो आपको यहाँ पे कुछ अलग दिख रहे हैं, ये कॉलेज लेक्चरर के एग्ज़ाम्स में आई हुई कुछ लाइंस थी। जिस वक्त मैंने तैयारी की थी तो जल्दबाजी में इनको मैंने वहाँ पर ऐड किया था, तो ये राइटिंग थोड़ी ऐसी ही आई है, लेकिन ये कुछ अच्छी लाइंस है, एग्ज़ाम में आने लायक है, तो ध्यान से देखिएगा। पुराने पेपर हमारी सफलता में बहुत मायने रखते हैं, तो पुराने पेपर का विश्लेषण हमें ज़रूर करना चाहिए। ये कॉलेज लेक्चरर और सेट के एग्ज़ाम में आए हुए पेपर हैं जिनको मैंने यहाँ लिया था और यहाँ लिख लिया था। देखिए इसमें क्या है। प्रारंभ में ब्रज भाषा और खड़ी बोली में शुक्ल ने फुटकर कविताएँ लिखी। आचार्य शुक्ल के प्रारंभिक लेख और गंभीर चिंतन परक निबंध चिंतामणि भाग दो में संकलित है। रामचंद्र शुक्ल के सैद्धांतिक समीक्षा पर लिखे गए निबंध किसमें? रस मीमांसा ग्रंथ में है। अब मैंने आगे लिखा है रामचंद्र शुक्ल की समीक्षा पद्धति संबंधी कुछ तथ्य। कॉलेज लेक्चरर के एग्जाम की कुछ पंक्तियाँ थी जो मैंने ली। समीक्षा में रचनाकारों की विशेषता, उनके अंतर प्रवृत्तियों की तरफ सर्वप्रथम जो ध्यान आकृष्ट किया वो रामचंद्र शुक्ल ने किया। आलोचना का ढांचा भारतीय ही रहने दिया, लेकिन बाह्य रूप और रचना विधान जो लिया इन्होंने वो कहाँ से लिया? पश्चिम से लिया। और हिंदी समीक्षा को इन्होंने युगानुरूप नवीनता प्रदान की। आगे आता है रामचंद्र शुक्ल श्रुति मार्ग के नहीं मुनि मार्ग के अनुयायी थे, क्योंकि किसी विचार या सिद्धांत को वे गतानुगतिक रूप में स्वीकार न कर अपने विवेक की कसौटी पर कसने के बाद ही क्या करते थे? स्वीकार करते थे।
अब अगला आता है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। इसके लेखक है रामकुमार वर्मा और प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ अड़तीस। रामकुमार वर्मा इस ग्रंथ को दो भागों में प्रकाशित कराना चाहते थे, लेकिन इसका एक भाग ही प्रकाशित हो पाया, दूसरा भाग अधावधि तक अप्रकाशित है, यानी अभी तक प्रकाशित नहीं हो सका। अगली लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस ग्रंथ में छह सौ तिरानवे से सोलह सौ तिरानवे यानी कि केवल भक्ति काल का साहित्य ही वर्णित है। अक्सर पूछा जाता है कि इन्होंने कब से कब तक का साहित्य लिखा है, तो छह सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर सोलह सौ तिरानवे ईस्वी तक। अगला है हिंदी साहित्य के इतिहास को इन्होंने पांच कालों में बांटा है। पांच कालखंड हमने पहले भी देखे हैं, किसके देखे हैं याद कीजिए आप, हमने जस्ट अभी ऊपर पढ़ा है कि पांच कालखंड मिश्र बंधुओं ने, ठीक है, और पांच ही रामकुमार वर्मा ने। अगला है इनके द्वारा वर्णित एक हजार वर्ष का इतिहास सात प्रकरण में। देखो काल पांच है, प्रकरण सात है, है ना, विषय सात है, प्रकरण है विषय। अगला है अपने इतिहास ग्रंथ में इन्होंने आचार्य शुक्ल का ही अनुसरण अधिक किया है, यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ को आधार मानकर इन्होंने अपना आलोचनात्मक इतिहास लिखा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि कवियों का परिचय देते समय इनकी लेखनी काव्यात्मक हो गई। लिख तो रहे थे आलोचनात्मक ग्रंथ, लेकिन लेखनी क्या हो गई, काव्यात्मक, है ना। अब आगे देखिए, आचार्य शुक्ल हिंदी साहित्य का आरंभ नौ सौ तिरानवे से मानते हैं, ध्यान से समझिएगा। और राम कुमार वर्मा हिंदी साहित्य की आरंभिक सीमा को छह सौ तिरानवे से मानते हैं, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल जो है वो तो मानते हैं नौ सौ तिरानवे और राम कुमार वर्मा कब से मानते हैं, छह सौ तिरानवे, यानी कितने का अंतर आ गया, तीन सौ वर्षों का। यानी राम कुमार वर्मा हिंदी साहित्य की आरंभिक सीमा को तीन सौ वर्ष पहले खींच कर ले गए। यानी रामचंद्र शुक्ल ने तो माना नौ सौ तिरानवे और राम कुमार वर्मा ने माना छह सौ तिरानवे। समझ में आ गया। आगे देखिए, ये देखिए, जब भी कुछ अच्छा मिले ना उसे लिख लो इस तरीके से। जो हम इधर उधर लिखते हैं ना वो हमेशा ज़्यादा याद होता है हमें। अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा गया, स्वयंभू को। ये मैंने पढ़ते पढ़ते कुछ मिल जाता था, लिख दिया करती थी। अब देखिए, उन्होंने उन्होंने किसने, रामकुमार वर्मा ने। हम अभी तक रामकुमार वर्मा के हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास ग्रंथ की बात कर रहे हैं।
इन्होंने हिंदी साहित्य के आरंभ में जोड़े गए इस अतिरिक्त कालखंड को एक संधि काल नाम दिया। हमने अभी ऊपर पढ़ा था कि आदि काल को चारण काल की संज्ञा दी गई। आप कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि आदि काल को चारण काल किसने कहा था, ठीक है, कि आदि काल को चारण काल की संज्ञा किसने दी थी। ऐसे ही यहाँ पर जो इन्होंने कालखंड बांटे, तो अतिरिक्त कालखंड को इन्होंने क्या नाम दिया? संधि काल। इस युग में जहाँ एक और अपभ्रंश भाषा में साहित्य रचना की जा रही थी, दूसरी ओर हिंदी अपने स्वरूप का विकास कर रही थी। <clears throat> दो भाषाओं की संधि का काल होने के कारण इस युग को क्या कहा गया? संधि काल। ठीक है, अगला है राम कुमार वर्मा की शैली आलोचनात्मक कम और काव्य में अधिक हो गई। जैसा हमने ऊपर पढ़ा, लिख तो रहे थे आलोचनात्मक, लेकिन ये खुद ही क्या कहते हैं कि लिखते लिखते मेरी लेखनी आलोचना से आलोचनात्मक तो कम और काव्यमय अधिक हो गई। अब आपके सामने अगर प्रश्न आता है कि राम कुमार वर्मा ने हिंदी का पहला कवि किसे माना, तो आंसर होगा स्वयंभू को। वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न, ठीक है। तो स्वयंभू को हिंदी का पहला कवि कौन मानते हैं? राम कुमार वर्मा। अब आता है अगला आता है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, बहुत ही फेमस राइटर रहे हैं। अगर रामचंद्र शुक्ल के बाद किसी हम इतिहास लेखक की बात करते हैं तो रामचंद्र शुक्ल के बाद सीधा सीधा नाम हजारी प्रसाद द्विवेदी का आता है। देखिए इनके बारे में, हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा में शुक्ल जी के बाद दूसरा स्थान हजारी प्रसाद द्विवेदी का आता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने शुक्ल द्वारा संपादित मान्यताओं को चुनौती देकर तर्क सहित खंडन किया है। <clears throat> हमने ऊपर पढ़ा कि रामचंद्र शुक्ल के बाद खंडन वंडन तो बहुत सोने किए, लेकिन यहाँ क्या कहा गया कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी पहला व्यक्ति है जिसने खंडन किया, लेकिन कैसे? तर्क सहित खंडन किया। समझ में आई बात? तर्क सहित। <clears throat> अगला है, अब आपको ये ध्यान रखना है कि इन्होंने एक से अधिक इतिहास ग्रंथों की रचना करी और इनके इतिहास ग्रंथ बहुत इम्पोर्टेंट है, आपको उनके नाम भी याद रखने हैं और किस सन में वो प्रकाशित हुए, उनका प्रकाशन वर्ष भी आपको याद रखना है, ठीक है। <clears throat> पहला है हिंदी साहित्य की भूमिका, दूसरा हिंदी साहित्य का आदिकाल, तीसरा आता है हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। हिंदी साहित्य की भूमिका 1940 का है, हिंदी साहित्य का आदिकाल उन्नीस सौ बावन और हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास उन्नीस सौ तिरपन का है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रंथ है, ये आपको याद रखने हैं। अब इन ग्रंथों के बारे में हम नीचे देखेंगे कैसे क्या है इनके अंदर।
हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पहली जो दो पुस्तकें हैं कौन कौन सी? भूमिका वाली और आदिकाल वाली। ये क्रम और पद्धति की दृष्टि से इतिहास के रूप में प्रस्तुत नहीं की गई है। अगला पॉइंट आता है हिंदी साहित्य की जो भूमिका है, यानी ये वाली पुस्तक जो कि 1940 की है, इस भूमिका में क्या है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के स्वतंत्र लेखों का संग्रह है। अगर प्रश्न आता है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के स्वतंत्र लेखों का संग्रह जो है वो किसमें है, तो हिंदी साहित्य की भूमिका 1940 में। ऐसे ही एक पुस्तक आती है हिंदी साहित्य का आदिकाल। हिंदी साहित्य का आदिकाल पुस्तक में क्या है? ये उन्नीस सौ बावन की है। ये पाँच व्याख्यानों का संग्रह है। कितने व्याख्यान का? पाँच व्याख्यान का। कहाँ दिए गए थे? बिहार राष्ट्रभाषा परिषद के सामने पाँच व्याख्यान दिए थे, जिनका संग्रह इन्होंने हिंदी साहित्य के आदिकाल नाम से उन्नीस सौ बावन में किया। यह एक लाइन है जो मैंने पुराने पेपर से लिए, यही सेट कॉलेज लेक्चरर इन पेपर से। उनके निबंधों में, या इनके का मतलब होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों में। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों में विद्वता व सरसता का मणिकांचन संयोग हुआ। अतीत के मूल्यों के प्रति सहज ममत्व के साथ नवीन के प्रति उत्साह और नए मानव मूल्यों को स्थापित किया गया। अगला आता है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, जो कि लिखा गया गणपति चंद्र गुप्त के द्वारा, प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ पैंसठ में। हिंदी साहित्य इतिहास ग्रंथ में गणपति चंद्र गुप्त ने हिंदी साहित्य को प्रारंभिक काल, मध्यकाल, आधुनिक काल तीन में बांटा है इन्होंने। देखिए, आरंभिक काल मिश्र बंधुओं ने कहा था, यहाँ पर इन्होंने स्टार्टिंग में क्या कह दिया, प्रारंभिक काल। तो ये आपको याद करने पड़ेंगे। अब आगे आता है हिंदी साहित्य का वृहत इतिहास। ये वृहद क्यों कहा गया? क्योंकि इसमें शताधिक लेखकों की रचनाएं थी, यानी बहुत बड़ा था ये, इसीलिए क्या कहा गया, वृहत। किसने प्रकाशित किया? नागरी प्रचारणी सभा काशी ने। कब किया? उन्नीस सौ चौरासी में। कितने भागों में? सोलह में। अब कहीं कहीं ये आपको अठारह भी देखने को मिलेंगे, है ना, लेकिन ये सोलह सही है। और मैं फिर से कह रही हूँ, इस तरीके के विवादित प्रश्न कभी भी आरपीएससी नहीं पूछती है, बिल्कुल भी नहीं पूछेगी, इसीलिए आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। जहाँ आंकड़ों में अगर वो स्थिति होगी ना असमंजस वाली, वो नहीं पूछे जाएँगे। <clears throat> तो ये सोलह भागों में है। किसी एक लेखक की रचना न होकर ये शताधिक लेखकों का सामूहिक प्रयास का फल है। सबसे अहम बात इसमें ये आती है, ये वाली, कि हिंदी साहित्य का जो बृहत इतिहास है, इस ग्रंथ की जो भूमिका है वो किसने लिखी? तो हमारे भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इस ग्रंथ की भूमिका लिखी।
अब ये मैंने आपको हिंदी साहित्य के इतिहास की लेखन परंपरा की पूरी डिटेल बता दी। ये हिंदी साहित्य इतिहास लेखन, ये हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की पद्धति हम पहले पढ़ चुके हैं। उसके बाद मैंने एक एक करके सारे ग्रंथ आपको दिखाए। ये ये एक एक करके हमने सारे ग्रंथ देखे, ये सारे। अब आते हैं जो अन्य छोटे मोटे ग्रंथ हैं उनके बारे में हम उनको देखेंगे। <clears throat> ये है ग्रंथ और ये इन ग्रंथों के लेखक। तो इधर की साइड में ग्रंथ लिखे हैं और इधर इनके लेखक। तज़किरा शुराई मौलवी करीमुद्दीन ने लिखा। भाषा काव्य संग्रह किसका है? पंडित महेश दत्त शुक्ल। हिंदी भाषा और साहित्य लिखा श्याम सुंदर दास ने। स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर लिखा Edwin Grapes. A history of Hindi literature F E K. Hindi Sahitya Vimarsh Padumlal Punnalal Bakshi ने लिखा। हिंदी के मुसलमान कवि गंगा प्रसाद सिंह ने लिखा। हिंदी भाषा और साहित्य का इतिहास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने लिखा। और हिंदी साहित्य का विवेचनात्मक इतिहास सूर्यकांत शास्त्री ने लिखा। हिंदी साहित्य का इतिहास रमाशंकर शुक्ल रसाल। हिंदी साहित्य का इतिहास, देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास जो है ये ये देखो तीन बार है। अब नाम एक ही हो सकता है लेकिन लिखने वाले अलग अलग होते हैं। अब आप कहेंगे कि हिंदी साहित्य का इतिहास तो रामचंद्र शुक्ल ने भी लिखा, तो बिल्कुल लिखा। यहाँ पे भी ये तीन है हिंदी साहित्य के इतिहास, लेकिन इन तीनों के राइटर अलग अलग है। एक रमाशंकर शुक्ल ने लिखा, एक आचार्य चतुरसेन शास्त्री ने लिखा, एक नगेंद्र ने लिखा। ठीक है, अगला है हिंदी साहित्य का सुबोध इतिहास, इम्पोर्टेंट, बाबू गुलाब राय। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी। पंजाब प्रांतीय हिंदी साहित्य का इतिहास चंद्रकांत बाली। अगले, अगला जो ग्रंथ है ये इधर ग्रंथ है, कंफ्यूज ना हो आप, और ये लेखक इधर। हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी। हिंदी साहित्य की कहानी प्रभाकर माचवे। हिंदी साहित्य का समीक्षात्मक इतिहास राम गोपाल शर्मा दिनेश। हिंदी साहित्य का अतीत विश्वनाथ प्रसाद। वांग्मय विमर्श विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। ये दोनों ग्रंथ विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने लिखे। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास गणपति चंद्रगुप्त। आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास कृपा शंकर शुक्ल। आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले तीन राइटर थे, कृपाशंकर शुक्ल, श्री कृष्णलाल और बच्चन सिंह। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास बच्चन सिंह। हिंदी साहित्य का आधुनिक इतिहास लिखा अज्ञेय और कृष्णलाल दोनों ने। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास लिखने वाली है सुमन राजे। आधुनिक हिंदी साहित्य लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय। हिंदुई साहित्य का इतिहास लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय। हिंदुई, हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास किशोरी लाल गुप्त। मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा था शुरू में, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो ध्यान से देखा है तो उस प्रश्न का आंसर यही है। अगर आपने बहुत ध्यान से पिछला वीडियो देखा होगा और ये वीडियो देखा होगा तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में उसका आंसर दे पाएंगे, क्योंकि उस प्रश्न का आंसर यहीं कहीं है। हिंदी साहित्य का समस्यात्मक इतिहास वासुदेव सिंह। अगला है, ये ग्रंथ है इधर और इधर लेखक है, इधर तो ग्रंथ इधर लेखक। हिंदी साहित्य किसने लिखा? धीरेन्द्र वर्मा ने। हिंदी साहित्य का वृहद इतिहास जिसके सोलह भाग हैं, जो मैंने अभी बताया, वो लिखा था नागरी प्रचारिणी सभा काशी ने प्रकाशित कराया। कब? अट्ठारह सौ चौरासी में कराया, नहीं उन्नीस सौ चौरासी में, सॉरी, है ना, उन्नीस सौ चौरासी, अट्ठारह सौ नहीं है, उन्नीस। हिंदी काव्यशास्त्र का इतिहास भगीरथ मिश्र इम्पोर्टेंट। रीति काव्य की भूमिका नगेंद्र इम्पोर्टेंट। खड़ी बोली हिंदी साहित्य का इतिहास ब्रज रत्नदास। हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास राम स्वरूप चतुर्वेदी मोस्ट इम्पोर्टेंट। साहित्य की झांकी गौरीशंकर सत्येंद्र। साहित्य का इतिहास दर्शन नलिन विलोचन शर्मा। हिंदी भाषा का उद्भव और विकास उदय नारायण तिवारी। दूसरी परंपरा की खोज नामवर सिंह। हिंदी पुस्तक साहित्य, ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिखी है माता प्रसाद गुप्त ने। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि माता प्रसाद गुप्त की जो ये पुस्तक है इसे आधुनिक साहित्य का बीजक कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? माता प्रसाद गुप्त की जो हिंदी पुस्तक साहित्य है इसे आधुनिक साहित्य का बीजक कहते हैं। अब कमेंट सेक्शन में आपको एक प्रश्न का उत्तर देना है मुझे कि यहाँ तो माता प्रसाद गुप्त के इस हिंदी पुस्तक साहित्य को आधुनिक साहित्य का बीजक कहते हैं, लेकिन बीजक किसकी रचना है? जो बीजक एक रचना है वो किसकी है? हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास नीलाभ, हिंदी काव्यधारा राहुल सांकृत्यायन, उत्तर भारत की संत परंपरा पंडित परशुराम चतुर्वेदी, हिंदी भाषा व साहित्य बाबू श्याम सुंदर दास, हिंदी वीर काव्य टीकम सिंह तोमर और हिंदी का मौखिक इतिहास डॉक्टर नीलाभ। तो देखिए, आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे। काफ़ी लंबा हो चुका है वैसे भी, लेकिन कमेंट सेक्शन में आप लोगों के कमेंट्स देखा तो मुझे लगा कि बहुत जल्दी है आप लोगों को कोर्स करने की। तो अब अगर लंबे वीडियो भी बने तो वो बने, क्योंकि समय मुझे भी पूरा नहीं मिलता कि मैं रोज़ वीडियो अपलोड कर सकूँ। तो मैं इसी तरीके से अगर लंबा वीडियो भी बनेगा तो बनेगा, मैं उसी तरीके से जितना लंबा होगा मैं अपलोड कर दूँगी। और पीडीएफ जैसे कि आपको टेलीग्राम पे मिली रही है वैसे मिलती रहेगी। और दूसरी चीज़ ये कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम हमारे पास बुक किताब नहीं है, हम कहाँ से पढ़ें। जैसे कि मैंने आपको टारगेट दिया था कि शनिवार तक अंतरा का गद्य भाग आप पूरा कर लें। तो देखिए, खुद से मेहनत करना सीखिए। सारी चीज़ें अगर आप चाहते हैं कि मैं ही आपको प्रोवाइड कराऊं तो ये पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि अगर आपको आगे बढ़ना है तो थोड़ी बहुत मेहनत आपको खुद से करनी होगी। गूगल पे, विकीपीडिया पे हर जगह बुक्स मिलती है, नहीं तो मार्केट में मिलती है। और नई पुरानी का यहाँ पर कोई सवाल नहीं है, ना माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का कोई सवाल है, ना एन सी आर टी का सवाल है, क्योंकि अभी के सेशन से माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भी एन सी आर टी की बुक्स ही चला रही है, तो वही किताबें हैं। और अभी जो अंतरा है ये वही किताब है जो 2016 में चला करती थी। अगर आपके पास पुरानी भी है तो वही चल जाएगी, क्योंकि चैप्टर वही है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। और ये एन सी आर टी है, इसीलिए आप कोई भी संशय ना रखें, पढ़ें, मन लगा के पढ़ें, खुद से मेहनत कीजिए, मज़ा ज़्यादा आएगा। <clears throat> क्योंकि अगर आप ये सोचते हैं कि हर चीज़ मैं प्रोवाइड कराऊं तो एग्ज़ाम भी आ जाएगा ना, तो भी आपसे कुछ नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब तक आप खुद से नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होगा। इसीलिए हलवा खुद से बनाते हैं तभी खाने में ज़्यादा स्वाद लगता है। तो खुद से थोड़ी मेहनत कीजिए और कोर्स की चिंता मत कीजिए। जितना मैं पढ़ा रही हूँ, जितना आप तक पहुँच रहा है, आप तो उसकी एक एक लाइन याद कर लीजिए कि ताकि जब भी मैं प्रश्न पूछूँ ना तो आपके गलत ना जाए। बस अक्सर होता ये है कि जो हमारे पास होता है ना, उससे कहीं ज़्यादा भूख हमें जो सामने वाले के पास है उसको पाने की होती है, और उस चक्कर में जितना हमारे पास है ना उतना भी हम ग्रहण नहीं कर पाते, और ये सबसे बड़ी विडंबना है हमारी। तो जितना आपके पास जो है, क्या आपको एक एक लाइन उसकी याद है, क्या आपने वो सब कर लिया, पहले ये विचार कीजिए। और मुझे भी पता है कि फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड सभी आने वाली है, आप भी जानते हैं कि समय कितना मिल पा रहा है, और मेरा यूट्यूब पे आने का कोई ऐसा मानस नहीं था, बस सोचा कि मेरी तरह ही किसी का भला हो जाए, इस वजह से एक प्रण लिया है कि हाँ मैं इन बच्चों को पढ़ाऊँगी, जितना मैं दे सकती हूँ उतना करूँगी। जिस तरीके से आपके लिए सब चीज़ें नई हैं, सिलेबस बदल चुका है, तो मेरे लिए भी नया है, क्योंकि पाठ्यक्रम में सारा तो चेंज नहीं हुआ, लेकिन हाँ किताबें ज़रूर बदली हैं। तो आप लोगों से कहीं ज़्यादा मेहनत मुझे भी करनी होगी। अगर मैं आपको पाठ का टारगेट देती हूँ ना, तो आपको उसे पढ़ना चाहिए। क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि अगर आप अभी से कन्नी काटने लग जाएंगे और ये सोचेंगे कि मैम ने कह दिया है कि वो शॉर्ट नोट्स बना के और हमें प्रोवाइड करा देगी, हम क्यों पढ़ें, तो फिर आप कभी पास नहीं हो पाएंगे, चाहे मैं कितने ही शॉर्ट नोट्स आपको बना के दे दूँ, क्योंकि वो शॉर्ट रास्ता आप अपना रहे हैं। आपको एक एक बार उन किताबों को पढ़ना होगा। जब आप उन किताबों को पढ़ लेंगे सब, तो ही मैं आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड कराऊंगी, क्योंकि जितनी मेहनत आप कर रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा मेहनत मुझे करनी है इसमें। उन किताबों को मैं भी पढ़ूंगी आपके साथ, पढ़ने के बाद ही उनमें से एक एक लाइन निकाल के और उनका सार निकाल के फिर ही आपके सामने लाऊंगी। पर अगर मैं सीधा आपके सामने ले आऊँगी तो उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो आपको ना तो पचेगा ना हजम होगा, आपका पाचन तंत्र ख़राब हो जाएगा। इसीलिए बेटर है कि जो टारगेट मैं आपको दे रही हूँ पहले आप उसे पूरा करें, तभी आपको पढ़ने में मज़ा आएगा और मुझे पढ़ाने में मज़ा आएगा। बाकी मेरा यहाँ आके पढ़ाने का भी कोई उद्देश्य नहीं रहता। और मुझे पता है कि वीडियो देखते सब हैं और लेकिन और लिखते भी सब हैं, लेकिन कुछ ही बच्चे होंगे जो लास्ट तक चल पाएंगे, क्योंकि बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल होता है एक एग्ज़ाम की वैकेंसी आने से लेके उसके एग्ज़ाम तक चलना, और वो भी कंटिन्यू नियमित रूप से अपने आप को मानसिक रूप से स्टेबल करके चलना। तो आप पढ़ें, जो आपको यहाँ से कहा जा रहा है कम से कम उतना तो करें, बाकी की चिंता आप छोड़ दें। वैकेंसी भी आएगी, एग्ज़ाम भी होगा, सब कुछ होगा, सब कुछ फिक्स है। बस आप अपने पढ़ने का फिक्स करें कैसे क्या। बाकी मेरी तरफ से जितना होगा मैं आपको करवाऊंगी, क्योंकि जब मैंने कहा है तो मैं ज़रूर आपकी पूरी हेल्प करूँगी। समय कम मिल पाता है, इसीलिए मैं रोज़ वीडियो पोस्ट नहीं कर पाती। अक्सर मैं इसी तरह से लंबे लंबे वीडियो बना के और पोस्ट कर दिया करूँगी, लेकिन आपका कोर्स करवा दूँगी। इसीलिए आप निश्चिंत रहें, अच्छे से पढ़ें, मज़े से नोट्स बनाएं, खूब मस्त होकर पढ़ें, कोई भी टेंशन ना लें। जो है जितना है उस मैटर को अच्छे से कंठस्थ करें, आगे के मैटर की चिंता ना करें, ठीक है। तो आज इतना ही, अगले वीडियो में हिंदी साहित्य के इतिहास का कुछ नया पार्ट लेके हम फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।